नमस्कार, आप सभी का इस चैनल में स्वागत है। आज हम लोग कोर्ट में प्रथम अपील, जिला कोर्ट में प्रथम अपील RTI Act 2005 के तहत कैसे दायर करेंगे, इसके बारे में जानेंगे। यह प्रपत्र छः नियम छः एक के तहत प्रथम अपील का फॉर्म है, आप लोग देख रहे हैं। यदि यह फॉर्म किन्हीं के पास उपलब्ध न हो तो सादा कागज़ पर इस तरह भी आप आवेदन लिख सकते हैं, सेवा में अपीलीय प्राधिकार। और मैंने जिला कोर्ट में प्रथम अपील RTI Act 2005 के तहत किया है, इसलिए जिला एवं सत्र न्यायाधीश वहाँ के प्रथम अपीलीय पदाधिकारी होते हैं, उनका नाम दे देंगे, कोर्ट से संबंधित जिला का नाम लिख देंगे। और इसी प्रकार आप लोग आवेदन भरेंगे, अपना नाम लिखेंगे, पूरा पता लिखेंगे। और लोक सूचना पदाधिकारी, जिला कोर्ट के लोक सूचना पदाधिकारी मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी हुआ करते हैं, इसलिए मैंने इनका नाम लिखा और इनके खिलाफ ही मैंने प्रथम अपील दायर किया है। और उस कोर्ट का नाम लिख देंगे और जिस भी राज्य से हैं वो अपना राज्य का भी नाम लिखेंगे। और जिस भी आदेश के खिलाफ अपील किया गया है या जवाब नहीं मिला है <clears throat> तो उसके लिए यहाँ लिखेंगे। अगर जवाब मिला है तो जिस भी पत्रांक दिनांक से जवाब मिला है वो पत्रांक दिनांक दे देंगे, या जवाब कोई नहीं मिला है तो यहाँ लिख देंगे सो समय मुझे कोई भी सूचना उपलब्ध नहीं कराई गई है। अब प्रपत्र को प्रपत्र को जिस दिन हम लोग भेजे होंगे उस दिन जो है उस दिन का दिनांक देना है जब आपने RTI के लिए आवेदन भेजा था। और मांगी गई सूचना, जिस भी सूचना आपने प्रपत्र क में मांगी थी उसका पॉइंट टू पॉइंट वर्णन कर देना है। इसी प्रकार लिख देना है जो प्रपत्र क में आपने सूचना मांगी होगी। अब सूचना आपको जो है कितने दिनों में पूरी होनी चाहिए, तो 30 दिनों में हम लोगों को सूचना उपलब्ध हो जा हो जानी चाहिए। तो उसका पूरा होने के 30 दिन पूरा होने की तिथि जो है यहाँ दे देंगे हम लोग, ठीक है। प्रथम अपील का कारण, तो कारण में दो, या तो प्रपत्र क का समर्पित करने से 30 दिनों के अंदर कोई निर्णय प्राप्त नहीं हुआ है, या लोक सूचना पदाधिकारी ने जो सूचना उपलब्ध कराया है उससे हम लोग क्षुब्ध हैं या असंतुष्ट हैं, या जिस भी कारण से वो मांग रहे हैं सूचना वो उपलब्ध नहीं कराई गई है, तो उसके आधार पर इसे करेंगे। उसके बारे में अपना कुछ कारण लिख देंगे क्यों आप अपील करना चाहते हैं। अपील का आधार, जो भी अपील का आधार हो या तथ्य, अपील करने का मुख्य कारण जो भी हो वहाँ यहाँ वर्णन कर देंगे।
ठीक है, फिर नौ में अंतिम तिथि साठ दिनों के अंदर प्रथम अपील दायर करने का नियम है, इसलिए जब भी आपका प्रपत्र को भरने के साठ दिन पूरे होने की तिथि होती है उसका यहाँ डेट देखेंगे। और जो आपने अनुरोध करना चाहते हैं, जो भी सूचना चाहते हैं उसे उपलब्ध कराने के लिए आप कर सकते हैं। और मैं घोषित करता हूँ कि मेरी जानकारी, जहाँ तक मेरी जानकारी एवं विश्वास है तो सूचना वगैरह जो है सही है। आप अनुलग्नक कर देंगे प्रपत्र क की छाया प्रति, पीआईओ जो भेजे होंगे पीआईओ को शुल्क रसीद, उसके बाद वहाँ का डाक रसीद सब लगा के अपना हस्ताक्षर कर देंगे, अपना मोबाइल नंबर या पूरा पता लिख के यहाँ भेज सकते हैं। प्रथम अपील में भी दस रुपये का शुल्क का प्रावधान है, इसलिए मैंने दस रुपये का भारतीय पोस्टल ऑर्डर रसीद संख्या इतना से दिया हूँ। अपना तारीख और पूरा पता, मैं भागलपुर ज़िले से हूँ इसलिए यहाँ भागलपुर का नाम दे दिया और तारीख दे देना है। अब इसे रजिस्टर डाक द्वारा ही भेजना है और पोस्टल ऑर्डर भी इसमें लगा देना है, आप लोग ध्यान रखेंगे। यह मैंने प्रथम अपील हेतु यह शुल्क के रूप में पोस्टल ऑर्डर दिया है। तो लोक सूचना अपीलीय पदाधिकारी जिला एवं सत्र न्यायाधीश, जिले का नाम दे देना है, जिले का पता दे देना, अपना यहाँ पूरा नाम पता देना है और इसी तरह क्रॉस करके रख लेना है इसे। ये मैंने डाक रजिस्टर डाक द्वारा से भेजा है, इस प्रकार आप लोग पता लिख देंगे। टू लोक सूचना अपीलीय प्राधिकार सह जिला एवं सत्र न्यायाधीश, जिला का नाम दे देना है और संबंधित कोर्ट का नाम देना, पिन कोड सहित इधर अपना पूरा पता लिख के भेज देना है। आशा है आप लोगों को कोर्ट में प्रथम अपील कैसे करेंगे इसकी जानकारी हो चुकी होगी। और यदि वीडियो उपयोगी लगे तो एक दूसरे को अवश्य शेयर करें। जो पहली बार चैनल को देख रहे हैं वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा लें, जिससे हर वीडियो का नोटिफिकेशन शीघ्र मिलता रहे। जय हिंद।